ओके अलो फ्रेंट कैसे वह आप सब में वीशी और आप देख रहे हैं बाउंटी इन्वेस यूट्यूब चैनल इस वीडियो में प्रिंस पैस का जो आइपी हो है उसके बारे में डीटेल देखेंगे क्या इसके फाइनेंसल और कैसे इसके फाइनेंसल वह भी देखेंगे सो आपको एक आईडिया आसके कि हैं कि हैं कि हैंसल नारमल डीटेल का इन वीडियोगे हैं या नहीं सब्सक्राब जरूर करते हैं क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन ले आते हाते और जो बाग्टो में घंटे वाला बट्वुन है उसे जरूद दबा दीजिए जिसको आपको आमरी नोटिफिकिशन सबसे पहले मिल जाए पहले हम इस कंपनी की डिटेल डिसकस कर लेते कब यह open होगा, कब यह close होगा, वो सब बाद में हम इसके financial देखेंगे तो पहले हम देख रहे हैं, तो जो इसके open होगी, वो कब open होगा यह IP है तो यह issue 18 December को open होगा और 20 December को यह close हो जाएगा बाद में इसके issue size कितनी है, तो 500 करोड इसकी issue size है बाद में कितनी fresh issue है, तो इसमें fresh issue है 2500 करोड की बाद में offer for sale कितनी है, offer for sale है 2500 करोड मतलब क्या हो कि हाप फ्रेस इश्यू है हाप जो है वो ओफर फोर सेल है बाद में इसकी फेस वेल्यू के तो फेस वेल्यू 10 की है बाद में कौन सी प्राइस बेंट पे आ सकता है तो इसकी जो इस्यू प्राइस हो 177 से लेकर 178 की है यह फिक्स हो चुकी है अब बाद में यह क कब यह open होगा, कब यह close होगा, कब आपको refund मिलेगा, कब आपके सिर अपने demand account में आएंगे और बाद में कब यह listing होगा, तो पहले है normal हमने आगे discuss कर लिया, फिर भी हम एक बार बता देते, तो यह open होगा 18 December को, बाद में यह IPO जो opening की bidding की जो process है, वह close कब होगा 20 December को, बाद में की आएकि allotment कब होगा 26 December को, बाद में जो इसका initial refund है और 27 को मिलेगा, बाद में यह जो share है, वह आपका demand account में कब आएंगे, तो 30 December को यह share आपके demand account में आएंगे, और बाद में 31 December को यह listing होगा, तो यह होगी इसकी basic detail, बाद में रीटेल हो, तो आप कितने load minimum apply कर सकते हो, कितने maximum apply कर सकते हो, तो अगर आप retail है, तो 1 load apply कर सकते हो, 84 इसमे share होंगे, बाद में maximum हो, अगर आपको maximum करना है retail में, तो आप 13 load इसमें apply कर सकते हो, 1092 share इसमें आएंगे, तो ये होगी IPO की detail अब हम इस company के final sale के बारे में बात करते हैं अब हम इस company के final sale के बारे में बात कर लेते हैं पहले क्या है कि total asset डेख लेते हैं तो जो हमारा total asset होना चाहिए वो क्या होना चाहिए year to year increase होना चाहिए तो आप देख रहे हो तो जो total asset है वो आपको year to year increase होते हुए दिख रहे है तो यह क्या होती है एक अच्छी बात होती है बाद में इसका revenue देख ले तो जो revenue है वो भी year to year increase होना चाहिए तो 2016 से लेके 2019 तक आपको एक क्या है कि increase mode में दिख रहा है और इसके बाद last time profit after tax देख ल होता है तो वो भी आपको year to year increase होता हुआ दिख रहा है तो यह भी क्या है कि किसी company के लिए अच्छी बात है और जो last quarter था उसमें भी एक अच्छी खासी है आपको profit दिख रही है तो यह भी अच्छी खासी है मतलब इसको year में जब आप convert करोगे तो आपको एक अच्छी profit मिल में तो हो सकता ही यह IPO आपको subscribe करना चाहे लेकिन हो सके उतना वेट के लिए पहले देख लिए subscription के ऐसा है अगर subscription अच्छा हुआ तो आप last day आप apply कर सकते हो तो यह होगी हमारी और से चोटी सी detail IPO के बारे में जो prince IPO उसके बारे में अगर यह वीडियो आपको कहीं से भी अच कर देना चलिया मिलते अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टट्टा गुडबाई जाई हिन्द